भारत की बेटियां आज इतिहास रचने की कगार पर हैं। धमाकेदार बल्लेबाजी से एक अलग पहचान बनाई। और साउथ अफरीका के खिलाफ उन्होंने डेब्यू किया। हर कोई हैरान था कि सिद 15 साल की उम्र में कैसे इस लड़की को टीम इंडिया में जगा मिल दी। लेकिन जिस तरह शेफाली ने शुरुआती मैचों में बल्लेबाजी की उससे हर कोई हैरान था। क्योंकि शेफाली वर्वा ने पहली बॉल से ही बॉलर्स पर अटैक किया और बड़े शॉट्स की बोचार कर दी। उसके बाद शेफाली ने T20 वर्ड कप में पहतर बल्लेबाजी की थी लेकिन टीम इंडिया को खिताब नहीं जिता पाई। इसके बाद शेफाली ने अपने कोच के साथ मिलकर एक नई तैयारी शुरू की क्योंकि तब तक उन्हें वन डे टीम में जगा नहीं मिल रही थी। ऐसे में उन्होंने तेज गेंदबाजों को खेलना शुरू किया। आमतोर पर लड़के 135 से 40 किलोमीटर की रफतार से बॉलिंग करते थे और शेफाली उनके सामने बल्ले बाजी करती थे। शेफाली के मताबिक उन्होंने क्रिकेट के साथ साथ अपनी फिटनेस, डाइटिंग पर भी जोर दिया। साथ ही वर्ड कप की हार से उबरने के लिए उन्होंने कई सेशन भी किये। मैच्च फिट रहने के लिए शेफाली को अपना फेवरेट खाना छोड़ना पड़ा। शेफाली ने बताया कि वो पिजजा नहीं खाती क्योंकि उनका फोकस सिर्फ क्रिकट पर है। वहीं अगर शेफाली वर्मा के रिकॉर्ड को देखें तो सिर्फ 19 साल की उमर में उनके नाम 51 T20 मैच में 1231 रन है। शेफाली का स्ट्राइक रेट 134 का है और उनके नाम T20 में 144 के और 49 शक्के हैं। वो अब सिर्फ T20 नहीं भारत के लिए वंडे और टेस्ट भी खेल चुकी हैं। अभी तक उन्होंने दो टेस्ट मैच खेले हैं और एक 20 वंडे मैच खेले हैं। क्योंकि उनकी उम्र कम थी ऐसे में BCCI ने उन्हें अंडर 19-390 वर्ल्ड कप की कमान सौपी और अब वो इतिहास रचने के बेहत करीब हैं।